आप सभी से दिल से अनुरोध है कि हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। वीडियो को जितना हो सके अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे वीडियो को लाइक करें और एक अच्छा सा कमेंट ज़रूर करें। हम आपके लिए रोज़ इतनी मेहनत करते हैं तो आपको हमें सपोर्ट करना चाहिए। अगर आप अपने दादा दादी और मम्मी पापा से प्यार करते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें अपना प्यार और सपोर्ट दिखाएं। ईपीएस पचानवे, ये है हर कर्मचारी का सपना, खुद को, फिर पत्नी को और बाद में बच्चों को मिलेगी पेंशन। ईपीएस पचानवे पेंशन योजना प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों को उनके और उनके परिवार के लिए आर्थिक सुरक्षा प्रदान करती है, जिसमें रिटायरमेंट के बाद पत्नी और बच्चों को भी पेंशन का लाभ मिलता है। ईपीएस पचानवे यानी कर्मचारी पेंशन स्कीम उन्नीस सौ पंचानवे आज भारत में प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारियों के लिए एक महत्वपूर्ण और आकर्षक वित्तीय योजना बन चुकी है। इस योजना के तहत रिटायरमेंट के बाद न केवल कर्मचारी को, बल्कि उसकी पत्नी और बच्चों को भी पेंशन का लाभ मिलता है। यह योजना ईपीएफओ, भविष्य निधि संगठन द्वारा संचालित होती है और इसमें अब तक करीब 70 लाख पेंशन भोगी लाभ उठा रहे हैं। पेंशन का ढांचा। ईपीएस पचानवे के अंतर्गत कर्मचारी को रिटायरमेंट के बाद पेंशन प्राप्त होती है, जो कि मृत्यु होने पर उसकी पत्नी और बाद में उनके बच्चों को भी दी जाती है। इस योजना के तहत न्यूनतम पेंशन राशि एक हजार रुपये प्रति माह है। कौन उठा सकता है इस स्कीम का फायदा? किसी भी प्राइवेट सेक्टर के कर्मचारी जिसका खाता 2014 से पहले खुला हो और जिसने कम से कम 10 वर्षों तक नौकरी की हो, वह इस योजना का लाभ उठा सकता है। लाभार्थी की सुरक्षा। यह योजना न केवल कर्मचारी के बल्कि उसके पूरे परिवार को भी सुरक्षा प्रदान करती है। यदि कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है तो उसकी पत्नी और उसके बच्चों को भी पेंशन मिलती रहती है। पत्नी को पति की पेंशन का 50% मिलता है और यदि पत्नी नहीं रहती तो उनके बच्चों को 25% पेंशन दी जाती है, जो कि 25 वर्ष की आयु तक सीमित होती है। रिटायरमेंट से पहले की पेंशन। ईपीएस पचानवे योजना के अंतर्गत अगर कर्मचारी 50 वर्ष की आयु से पहले बेरोजगार हो जाता है या स्थायी रूप से दिव्यांग हो जाता है तो उसे पेंशन का लाभ दिया जाता है। इस स्कीम को है सरकार का समर्थन।
सरकार द्वारा इस योजना को और अधिक प्रभावी बनाने के लिए समय समय पर नए नियम और सुधार लाए गए हैं। इसका उद्देश्य अधिकतम कर्मचारियों को आर्थिक सुरक्षा प्रदान करना है। ईपीएस पचानवे योजना न केवल वर्तमान कर्मचारियों के लिए बल्कि उनके परिवारों के लिए भी एक वरदान साबित हो रही है, जिससे उन्हें आर्थिक स्थिरता और समर्थन प्राप्त होता है। Breaking News EPS पचानवे न्यूनतम हायर पेंशन में देरी का खुला राज, माथा पकड़ लोगे आप। ईपीएफओ के तहत उच्च और न्यूनतम पेंशन मिलने में हो रही देरी पर पेंशनर्स के दावे और चिंताएँ गंभीर हैं। सरकार और संबंधित अधिकारियों को इस मुद्दे पर ध्यान देना चाहिए और पेंशन भोगियों की समस्याओं का समाधान करना चाहिए। कर्मचारियों को उच्च वेतन पर हायर पेंशन हायर पेंशन और न्यूनतम पेंशन, मिनिमम पेंशन मिलने में आखिर कहाँ देरी हो रही है, इस विषय पर कुछ जानकारियाँ सामने आ रही हैं। कुछ पेंशनर्स ने इस बारे में जानकारी दी है कि आखिरी पेंशन भुगतान और प्रक्रिया में देरी क्यों की जा रही है। एक पेंशनर ने दावा किया कि ईपीएस पचानवे मिनिमम पेंशन को लेकर ईपीएफओ और भारत सरकार के माध्यम से निपटान न करने का कारण और मांग पत्र पीपीओ जारी करने में देरी के कारण पेंशन भोगियों को उच्च पेंशन, हायर पेंशन का लाभ नहीं मिल पा रहा है। ईपीएस पचानवे पेंशन का लाभ मिलने में होने वाली देरी के कारण ईपीएस पचानवे पेंशन को लेकर चल रहे आंदोलन या कानूनी प्रक्रिया में अधिकांश पेंशन भोगी ईपीएस पचानवे पेंशनर्स और उनके संबंधित संघ, केंद्रीय ट्रेड यूनियनों सहित सीधे तौर पर शामिल नहीं हैं। अधिकांश ईपीएस पचानवे पेंशन भोगी इन पेंशन मुद्दों से अवगत नहीं हैं। कुल पेंशन भोगियों और सदस्यों में से 90 परसेंट से अधिक इन मुद्दों के बारे में जानते ही नहीं हैं। सभी संबंधित ईपीएस पचानवे संघों और सदस्यों के बीच एकता का अभाव है। जो आंदोलन या कानूनी प्रक्रिया में शामिल हैं, उनमें एकजुटता की कमी है। ईपीएफओ, भारत सरकार और अदालत में उचित कानूनी औचित्य देने के लिए पेंशन भोगियों और उनके संबंधित संघों के नेतृत्व में उचित ज्ञान का अभाव है। न्यूनतम पेंशन या उच्च पेंशन के मुद्दों पर कानूनी पहलुओं को ठीक से जानने की उनकी अनिच्छा है। विभिन्न सोशल मीडिया चैनल और कई ईपीएस पचानवे पेंशन भोगी और सदस्य सोशल मीडिया पर न्यूनतम पेंशन या उच्च पेंशन के मुद्दों के खिलाफ लगातार राय तर्क दे रहे हैं और कई अन्य बिना जाने इस पर विश्वास कर रहे हैं। क्या ये कारण वाजिब लगते हैं? इन पर आपकी राय लिखें और बताएँ कि इन मुद्दों पर सरकार को या पेंशन भोगियों को क्या करना चाहिए। ईपीएफओ पेंशन भोगियों के लिए बड़ा अपडेट। ईपीएस पंचानवे के तहत न्यूनतम पेंशन को बढ़ाकर सात हजार पाँच सौ रुपये करेगी सरकार।
जाने पूरी खबर। भारत में कर्मचारी पेंशन योजना के अंतर्गत पेंशन भोगियों को मिलने वाली न्यूनतम पेंशन एक हजार रुपये है। पेंशन भोगियों ने इसे सात हजार पाँच सौ रुपये करने की मांग को लेकर जंतर मंतर पर भूख हड़ताल की है। भारत में कर्मचारी भविष्य निधि संगठन ईपीएफओ के अंतर्गत कर्मचारी पेंशन योजना ईपीएस द्वारा पेंशन भोगियों को प्रदान की जा रही न्यूनतम मासिक पेंशन राशि मात्र एक हजार रुपये है, जो कि सितंबर 2014 से लागू है। इस व्यवस्था में कुल 78 लाख पेंशनधारक शामिल हैं, जो इस न्यूनतम राशि के सहारे अपना जीवनयापन करने को मजबूर हैं। पेंशन भोगियों का आंदोलन और मांगे। वर्तमान में पेंशन भोगियों की ओर से मासिक पेंशन राशि को सात हजार पाँच सौ रुपये तक बढ़ाने की मांग उठाई जा रही है। इसके अलावा वे अन्य लाभों की मांग भी कर रहे हैं। इन मांगों को लेकर कर्मचारी पेंशन योजना की राष्ट्रीय आंदोलन समिति के नेतृत्व में भूख हड़ताल की योजना बनाई गई है, जो कि 31 जनवरी से जंतर मंतर पर शुरू हुई थी। सरकारी प्रतिक्रिया और कार्रवाई की कमी। केंद्रीय श्रम मंत्री भूपेंद्र यादव के आश्वासन के बावजूद पेंशन भोगियों का आरोप है कि सरकार उनकी मांगों को पूरा करने में विफल रही है। इसके चलते आंदोलन समिति ने इसे उनकी आखिरी चेतावनी के रूप में प्रस्तुत किया है। वेतन और पेंशन योगदान की व्यवस्था। ईपीएफओ के नियमों के अनुसार कर्मचारी और नियोक्ता दोनों ही वेतन का 12 प्रतिशत हिस्सा प्रोविडेंट फंड में जमा करते हैं। इसमें से नियोक्ता का तीन दशमलव छह सात प्रतिशत हिस्सा ईपीएफ में और आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत हिस्सा ईपीएस में जमा होता है। यह योगदान वेतन के पंद्रह हजार रुपये पर कैलकुलेट किया जाता है, लेकिन इसमें एक हजार दो सौ पचास रुपये की सीमा तय है, जिसे हटाने की मांग पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही है। निष्कर्ष। कर्मचारी पेंशन योजना के अंतर्गत जीवनयापन की कठिनाइयों को देखते हुए पेंशन भोगियों की मांगें न केवल जायज हैं, बल्कि यह उनके बुनियादी अधिकारों का भी प्रश्न उठाती हैं। यह आंदोलन न केवल सरकार के लिए बल्कि समाज के हर वर्ग के लिए एक जागरूकता का संदेश भी है कि पुरानी पेंशन व्यवस्थाओं की समीक्षा और सुधार आवश्यक है।